आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक्दम रेस्टोरेंट स्टाइल गोवी मंचूरियन जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है एक्दम लाजवाब ये डिस्त होती है अक्सर हम होटल ये रेस्टोरेंट में से खाते हैं गर्म गरम गोवी मंचूरियन सभी क बहुत ही ज्यादा टेस्टी लगता है और आज हमसे बिल्क्ल परफेक्ट Mr.트रीकै से बनाने वाले हैं और इसे हम अबालेंगे नहीं बीना उबाले में इसे बणने वाली हैं और एक्दम पर्फेक्ट हमसें आप उसे प्राइड करने आल रच बना सकते हैं I hope ये रेस्पी आपको पहुत पसंद आएगी गोवी मंचूरियन मंखाने में एकदम टेस्टी लाजवाब डिस है आई होप आपको पसंद आई तो चलिए शुरू करते हैं इस इंट्रस्टिक सी रेसिपी को हेलो फ्रेंज मैं सोनी सोनी फोर्स्टेल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है गोवी मंचूरियन बनाने के लिए यहां मैंने हाफ केजी गोवी ली है इसको मैंने अच्छे से धो लिया है गरम पानी में दो से तीन बार इसे अच्छे से मैंने धो लिया है इसको उबाल डाल लेते हैं आदी चोटी चम्म्मच मैंने यहां लाल मिर्स का पावडर लिया है और आदी चोटी चम्मच मैं इसमें कुटी हुई काली मेस डाल रही हूँ, सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे, बहुत ही जादा टेस्टी यह गो विवन कर तयार होगी क्योंकि सारे मसाले इसमें अंदर तक चले जाएंगे तो मसाले को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे देखे मसाले अच्छे से मिक्स कर लिए है मैंने अब हम इसमें कॉन फ्लार एड़ कर लेंगे तो उसके लिए मैंने यहां चार चमच कॉन फ्लार लिया है जिस चम्मच से हम खाना काते हैं बस उसी चम्मच से 4 चम्मच लेना है और दो चम्मच में यहाँ मैदा लिया है, डाल लेते हैं इससे गोबी को जब हम फ्राइ करेंगे तो एक्दम क्रिस्पी गोबी बनकर तयार होगी तो अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे अब इसमें हलका सा पानी हम डाल लेंगे बस एक से दो चमच पानी इसमें डालना है ताकि गोभी में कॉन फिलार और जो हमने मैदा डाला है वो अच्छे से कोट हो जाए देखी यह अच्छे से कोट हो गया है एकड़म परफ्रेक्ट बनका तयार हुआ है आप देख पा रहे होंगे सब जगे यह अच्छे से लग गया है अब हम इसे फ्राई कर लेंगे फ्राई करने के लिए तेल मैंने अच्छे से गरम करनिया है तेल को हम मीडियम फ्लेम पर रखेंगे हाई फ्लेम पर या लो फ्लेम पर नहीं रखना है तो हम विगे टुकड़ेस में डाल लेंगे और अच्छे से हम इसको हलका सा गोल्डन कलर आने तक फ्राई कर लेंगे ज तो गरम पाने में आप तीन मिनट के लिए अच्छे से उबाल लीजिए और फिर इसको कॉन फ्लार में और मैदे में कोट कीजिए और फिर एक बार फ्राइ कर लीजिए तो तीन मिनटी हम फ्राइ करेंगे से तीन मिनटी से मैंने फ्राइ कर लिया है हलका साइस में कलर आ गया ह आप देख पा रहोंगे तो निकाल लेते ही से देखिए बहुत ही प्यारा इसमें कलर आया है और जो गोबी के टुकड़े बच गए हैं उन्हें भी हम फ्राई कर लेंगे डाल लेते ही ने भी और इन्हें भी हम 3 मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर फ्राई कर लेंगे देखिए 3 मिनट हो गई है इसे भी हम निकाल लेते हैं और अब हम गयस को हाई फ्लेम पर कर लेंगे और इनको हम एक मिनट के लिए फिर से फ्राई कर लेंगे गोल्डन ब्राउन कलर आने तक हम इनको फ्राई कर लेंगे जिससे गोबी के जो टुकड़े हैं वह बहुत ही ज्य भी नहीं करना है और गैस की फ्लेम को हाई रखेंगे तो फ्राइब कर लेते हैं एक मिनट एक मिनट हो गई है आप देख पा रहे होंगे बहुत ही प्यारा गोल्डन ब्राउन कलर इसमें आ गया है तो अब हम इसे निकाल लेंगे टूश्य पेपर पर जो भी इसमें एक्स्ट आपके पास लाइट वाला है तो आप तो चमत डाल लेजिए एक चमच यहां रेड चिली सॉस डाल लेंगे हम और इसके साथ ही एक चमच हम इसमें टोमेटो कैचप डाल देंगे आप चाहें तो सारे चीजे अलग-अलग भी डाल सकते हैं लेकिन अगर हम ऐसे घोल बना कर त्यार कर लेंगे तो सारे काम आसान हो जाएंगे अब इसमें मैं एक चुथाई कप पानी डाल रही हूँ और साथ ही साथ इसमें एक चमच हम कौन फ्लार डाल लेंगे डाल लेते हैं कौन फ्लार को और अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे इसका घोल बना कर तयार कर लेंगे घोल बना कर हम इसे अलग रख लेंगे तो यह अच्छे से मिक्स हो गया है इसे रख देते हैं थोड़ी गेर के लिए अब मैंने यहां एक पैन लिया है और उसमें दो चम्मच मैंने तेल डाल लिया है एक चम्मच में बारी कटी हुए यहां हलहसुन डाल रही हूँ बूल लेंगे इसे थोड़ा सा अब एक चम्मच हम बारी कटी हुए अदरक डाल लेंगे इसे भी हलका सा बूल लेंगे अगर आपके पास अदरक लैसुन का पेस्ट है तो वह भी आप ले सकते हैं देखे फ्राइ कर लिए मैंने अच्छे से अब तीन मैंने मिर्च ली है हारी मिर्च इसको मैंने लंबा कट कर लिया है यानि कि स्लिट कर लिया है यह भी हम पका लेंगे अच्छे से अब एक प्याज लिया है जिसको मैंने कद्दुकस किया है आप चाहे तो बारी कट करके भी ले सकते हैं तो इसे भी हम भूल लेंगे हलका सा गुलावी कलर आने तक अब दो बड़े चम्मच मैंने यहां स्प्रिंग अनियन लिए हैं यह डाल लेते हैं इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा गो वी मंचूरियन में तो इसे भी हम हलका सा फ्राइए कर लेंगे अगर आपको ज़्यादा पसंद है तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं मैंने यहां दो बड़े चम्मच लिया है अब हमने जो सॉसेज का लिक्विड घूल बना कर तयार किया था उसे हलका साम एक बार और मिक्स कर लेंगे और इसमें डाल देंगे और थोड़ा साम दो से तीन चम्मच पानी और डाल लेते हैं इसमें आधी चोटी चम्मच मैं इसमें नमक डाल रही हूँ मिला लेंगे अच्छे से दो मिनट मैंने इसे पका लिया है अगर आपको ग्रेवी ज्यादा पतली या गाड़ी चाहिए तो उसी के अनसार आपिस में पानी डाल लीजिये अब हम गोवी के टुकडे डाल लेते हैं इसमें अगर आपको पतली वाली ग्रेवी चाहिए तो जहां मैंने एक चुथाई तो ज्यादा पानी नहीं डाला है, तो मैंने एक चुथाई कप इसमें पानी डाला है, एक से दो चम्मच उपर डाला है, तो ये बनकर तयार है, अब थोड़ा सा हामी से गार्निस कर लेंगे, कटे हुए स्प्रिंग आनियन से, और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे, थोड़ा सा मैने बारिक कटा हुआ हरा दनिया अंडाला है, अगर आपको इसमें धरिया पसंद है तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसके बगेर भी बना सकते हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी गोवी मंचूरियन बनकर तयार हो यह गर्मा गर्म गोवी मंचूरियन बनकर बिल्कूल तयार है, बहुत ही ज़्यादा यह टेस्टी है, और इसे हमने बिल्कूल सिंपल तरीके से बनाया है, एक्दम रेस्टोरेंट स्टाइल यह डिस बनकर तयार हुई है, आई होप यह रेस्पी आपको पसंद आई होगी, अगर पसंद आ रही है तो ठीर सारे लाइक कीजिए, सेर कीजिए से फैमिली में, फ्रेंड में, सोसल साइट पे आप सेर कर सकते हैं, मुझे इंस्टाग्राम पे, फेस्बूक पे फोलो कर सकते हैं, और मुझे कमेंट करके जुरूर बताईए कि आज की रेस्पी आपको कैस अगर अगर अब ही तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, तो प्लीज प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बैल आइकन को जुरूर प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी वीडियो हम डाल रहे हैं, उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए बहुत ज़्यादा टेस्टी, बहुत ज़्यादा लाजवावी रेसिपी है, आप जरूर ट्राइ कीजिए, मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाई बाई फ्रेंज, वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद